अस्सलाम वालेकुम class four class four last lecture में हम लोगों ने अपना यूनिट नंबर वन किया था फंजाई। आज के लेक्चर में हम अपना English Literature का यूनिट नंबर 2 करेंगे रेनबोज। ठीक है, सबसे पहले हमारे हैं वर्ड्स, मीनिंग और मायनी। Number one is wonder. Wonder का मतलब होता है सरप्राइज, हैरान होना। Flash, a sudden burst of light, Shola. Number three is fluffy. Fluffy का मतलब होता है सॉफ्ट या नरमो मुलायम। Number four is suppose, to imagine, ख्याल करना। होप्स, टू जंप, उछलना। अब आगे इसके वर्ड सेंटेंसेस करते हैं। Number one is rainbow. Rainbow has seven colours के रेनबो जो होती है कौसे कज़ा, उसमें सात रंग होते हैं। क्लाउड्स, क्लाउड्स क्या होते हैं? बादल। The sky is covered with clouds के जो आसमान है वो क्लाउड से, बादलों से कवर हुआ हुआ है, ढका हुआ है। Number three is mirror. I saw my reflection in the mirror कि मुझे मिरर के अंदर अपना अक्स जो है वो नज़र आया। फ्लफ़ी, बर्ड्स हैव फ्लफ़ी फेदर्स के बर्ड्स परिंदे जो हैं उनके फेदर्स फ्लफ़ी होते हैं। फ्लफ़ी का मतलब हमने पढ़ा था नरम व मुलायम। नेस्ट क्या होता है? घोंसला। The blue bird makes her nest in a hollow tree कि ब्लू बर्ड जो होता है वो अपना एक खाली दरख्त में अपना नेस्ट जो है, अपना घोंसला जो है वो बनाती है। अब आगे इसके क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। Number one, how many rain drops create a rainbow के कितने रेन ड्रॉप्स मिलके एक रेनबो क्रिएट करते हैं? Billions and millions rain drops create a rainbow. वो कहते हैं मिलियंस के तादाद में रेन ड्रॉप्स जो होते हैं वो मिलके एक रेनबो बनाते हैं। Question number two, what are your two favourite colours of the rainbow कि आपके फेवरेट कलर्स कौन से हैं रेनबो में? तो आप लोगों ने अपनी मर्ज़ी से यहाँ पर लिख लेने हैं। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर लिखा है ऑरेंज और रेड, आपको जो फेवरेट कलर है रेनबो के अंदर से आप वो लिख सकते हैं यहाँ पर। Question number three, what is sunlight? Sunlight क्या होती है? Sunlight is white light, the normal see through colour that is everywhere. कहते हैं सनलाइट जो होती है एक वाइट कलर की एक लाइट होती है जो नॉर्मल सी थ्रू होती है, दैट इज़ एवरीवेयर, और वो हर जगह होती है। ठीक है, उस लाइट को हम सी थ्रू यानी उस लाइट से हम आप आर पार देख सकते हैं। Number four, how many colours are there in a rainbow के रेनबो के अंदर कितने कलर्स होते हैं? There are seven colours in a rainbow के रेनबो के अंदर सात रंग होते हैं। कौन कौन से होते हैं? Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Question number five, why do you like this poem? Do you like this poem? If yes then why? कहते हैं कि आपको ये पोएम पसंद है, अगर हाँ तो क्यों पसंद है आपको? Yes, I like this poem because it talks about all the things God has created, sun, stars, rainbow, wind, birds, clouds and grass. कहते हैं कि मुझे ये पोएम इसलिए पसंद है क्योंकि इसमें उन सारी चीज़ों के बारे में जिक्र किया गया है जो अल्लाह ताला ने बनाई है, जैसे कि सन हो गया, स्टार्स हो गए, रेनबो हो गया, हवा है, परिंदे हैं, बादल हैं और ग्रास के बारे में।
यहाँ पर हमारा कॉपी वर्क कंप्लीट होता है। फोर क्लास ये आपको आपका बुक वर्क नज़र आ रहा होगा जो आपको बुक पे करवा दिया गया है। मैं दोबारा से बता देती हूँ आपको, पेज नंबर टेन है उसका आपने पार्ट बी करना है, पेज नंबर इलेवन का आपने पार्ट बी और सी करना है, पेज नंबर ट्वेल्व का आपने पार्ट ए करना है और पेज नंबर थर्टीन का आपने पार्ट ए करना है। ठीक है, आपको करवा तो दिया गया, आप दोबारा से रिवाइज़ करें घर पर। और इस तरह आपको डिक्टेशन पैराग्राफ भी नज़र आ रहा है कि सनलाइट इज़ वाइट लाइट से लेकर लाइक अ मिरर तक, ये भी आपको हाईलाइट करवा दिया गया स्कूल में, इसको आप लोगों ने दोबारा से रिवाइज़ कर लेना है। अब हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।